Hello my friends, welcome back to our channel mechanical jobs. दोस्तों आज एक और शानदार वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं फ्रेंड। बहुत ही बढ़िया दोस्तों वैकेंसी आई है बोइंग इंडिया में। सो दोस्तों जो बोइंग कंपनी है वो यूएस की मल्टीनेशनल कंपनी है, एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चर करती है और इंडिया के अंदर दोस्तों इसका जो प्लांट है वो है बेंगलोर में प्लांट है। आपने पिछले टाइम अभी ये न्यूज़ सुनी होगी कि टाटा ने ऑर्डर दिया है एयरबस और बोइंग को, दोनों को ऑर्डर दिया है एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चर के लिए। सो दोस्तों उसी के बेस पे जो है ये काम शुरू हो चुका है। इंडिया के अंदर ही जो है इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी होने वाली है। साथ में डायरेक्ट जो है ये वैकेंसी फ्रेशर्स के लिए भी ओपन हुई है। मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियर की बहुत ही लार्ज स्केल पे दोस्तों ये हायरिंग लेगी, बहुत ही अच्छे सैलरी पैकेज के साथ। B B tech, M E M tech वाले सभी अप्लाई कर सकते हैं। पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा किस तरह दोस्तों आप बोइंग के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। मैन्युफैक्चरिंग जो फील्ड है वो प्रोडक्शन लाइन की फील्ड है, जहां पर मैन्युफैक्चर होंगे, इसके पार्ट्स असेंबली होगी, पूरा एयरक्राफ्ट जो है मैन्युफैक्चर होगा इंडिया के अंदर ही। ठीक है, तो दोस्तों पूरा डिटेल में यहाँ पर आपको बताऊंगा किस तरह आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। इससे पहले कहूँगा अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि कोई भी हमारी लेटेस्ट वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपके पहुँच सके। सो आइए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं, पूरा आपको डिटेल में आगे बता रहे हैं। सो दोस्तों आपने अप्लाई किस तरह करना है, आपने गूगल खोलना है और गूगल के अंदर लिख देना है बोइंग इंडिया करियर्स। सो दोस्तों जैसे आप गूगल के अंदर बोइंग इंडिया करियर्स लिख के सर्च करेंगे, सो दोस्तों आपके सामने लिंक आ जाएगा बोइंग का। आप देख सकते हैं ये लिंक आ गया है डायरेक्ट गूगल में सर्च करते ही। सो दोस्तों इसको आपने क्लिक करना है इस लिंक को। जैसे आप इसे फर्स्ट लिंक को क्लिक करेंगे आप देखेंगे कंपनी की जो वेबसाइट का पेज है इंडिया का, जहां पर कंपनी वैकेंसीज लगाती है वहां पर डायरेक्ट दोस्तों आप पहुंच जाएंगे। सो दोस्तों यहां पर आपको जो है जैसे आप यहां पर पहुंचेंगे तो यहां पर फिर आपको दोस्तों दिखेगा इस तरह सर्च दिखेगा, कीवर्ड दिखेंगे और यहाँ पर सर्च Jobs दिखेगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए जैसे यहाँ पर उसके नीचे आपको दिखेगा फ्यूचर इन इंडिया और उसके नीचे यहाँ पर आपको दिखेगा व्यू Jobs. तो इस दोस्तों व्यू Jobs पे आपने क्लिक कर देना है। जैसे व्यू Jobs पे क्लिक करेंगे तो इंडिया की Jobs आपको यहाँ पर दिखाई देने लग जाएगी। तो आप देखेंगे इस टाइम 71 रिजल्ट्स, दोस्तों जिस टाइम मैं वीडियो ये शूट कर रहा हूँ उस टाइम 71 रिजल्ट्स इंडिया के फाइंड आउट हो रहे हैं। यहाँ पर हो सकता है आप जिस टाइम चेक करें आपको जो वैकेंसीज और भी ज़्यादा दिखाई दे या हो सकता है कम दिखाई दे। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं एसोसिएट फाइनेंस एनालिस्ट की वैकेंसी है, experience supply program management, experience supply program. ठीक है, यहाँ पर जितनी वैकेंसी है सभी एक्सपीरियंस्ड वैकेंसीज लगी है। मैं आपको जो दिखाऊंगा वो फ्रेशर की मैकेनिकल वालों के लिए दिखाऊंगा और या फिर इसमें एरोस्पेस वाले अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे एसोसिएट सिस्टम इंजीनियर। उसके बाद दोस्तों हमने क्या करना है, यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको दिखा हुआ है ये नेक्स्ट लिखा है यहाँ पर। ठीक है, तो इस नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज पे जाएंगे हम। ठीक है, तो नेक्स्ट पेज पे आप देखेंगे यहाँ पर वैकेंसीज है, तो हो सकता है आपको 70 वैकेंसीज है एक पेज पे ना दिखाई दे, आपको नेक्स्ट पेज पे जाना पड़ेगा। ठीक है, सो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो वैकेंसी है, अब देखिए analyst mechanical design and analyst engineer.
ठीक है, एक्सपीरियंस्ड वैकेंसी है ये वाली। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, associate in electronic design and analysis engineer. ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर जो वैकेंसी यहाँ पर मैं आपको फ्रेशर की दिखा रहा हूँ वो ये वैकेंसी है। अब जिस टाइम मैं दिखा रहा हूँ आपको ये तेईस तारीख की वैकेंसी रात को कंपनी ने अपडेट कर दी थी। हमें जैसे ही पता चला इस वैकेंसी के बारे में आपके पास यहाँ पर ले आए हैं। अभी तक इंडिया में किसी ने भी इस वैकेंसी को अप्लाई नहीं किया है, कंपनी ने आउटसोर्स नहीं से किया अभी तक, सिर्फ कंपनी की वेबसाइट पे दोस्तों ये अपडेट हुई है। हज़ारों में वैकेंसीज, आपको पता है कितने एयरक्राफ्ट बनने हैं, तो बहुत कैंडिडेट चाहिए, फ्रेशर्स को भी बहुत अच्छा यहाँ पर मौका मिल रहा है। तो दोस्तों इसको आपने क्लिक करना है। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे फर्दर दोस्तों इसका पेज यहाँ पर ओपन होगा। अब यहाँ पर आप पूरा देख लीजिए, ये जो वैकेंसी है दोस्तों बेंगलोर लोकेशन के लिए, ठीक है। अभी मैंने क्यों यहाँ पर बेंगलोर बोला, ये बेंगलोर के लिए रख रहे हैं, बेंगलोर में स्टार्ट कर रहे हैं। हो सकता है कंपनी के पास जैसे स्ट्रेंथ बढ़ती रहे कंपनी अपना अलग प्लांट भी इंडिया में लगा ले, जैसा कि सुनने को आया शायद गुजरात में ये लगा सकते हैं, ठीक है। फिलहाल ये बेंगलोर के लिए जो है रिक्रूट कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको जो है सभी बेनिफिट्स कंपनी के मिलेंगे। अब देखिए फुल टाइम परमानेंट आपकी जॉब है यहाँ पर, बेंगलोर लोकेशन के लिए जॉब आईडी है आपका यहाँ पर, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर जो है इसकी जॉब डिस्क्रिप्शन है, यहाँ पर ये स्टार्ट हो जाएगी जॉब डिस्क्रिप्शन इसकी, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ओवरव्यू कंपनी के बारे में क्या क्या कंपनी ने बताया है। ये भी दुनिया के लार्जेस्ट जो है एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चर में आती है, जिस तरह एयरबस है, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह आपने नीचे आना और यहाँ पर जो है मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर लिखा है Boeing India Engineering and Technology Centre is looking for aircraft जो है entry level manufacturing engineer to join the team in Bangalore, ठीक है। सो आपको जो as a manufacturing engineer you will be a part of global team working on providing ME solution to a wide range of Boeing products and services across the world. So a successful candidate will assist in preparation of build plan, author assembly work, instruction and implement standards works, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आप देख सकते हैं क्या क्या आपका काम रहेगा। तो इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे क्या मेजर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ यहाँ पर रहेंगी। ये सारी आपकी जो है मेजर जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहेंगी आपकी। कंपनी आपको सब कुछ सिखाएगी एज आ फ्रेशर भी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप देखिए कंपनी ने लिखा क्या है वो भी आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। अब ज़ीरो टू थ्री इयर्स एक्सपीरियंस, अब देखिए यहाँ पर जो कंपनी है उसको डायरेक्ट फ्रेशर नहीं लिखा जाता, कंपनी को ज़ीरो टू थ्री इसलिए लिखा जाता है कि उसको फ्रेशर भी कैंडिडेट चाहिए, एक साल वाला भी चाहिए, दो वाला भी चाहिए, तीन वाला भी चाहिए। जब कंपनी में जो है हायरिंग ज़्यादा हो तो कंपनी यहाँ पर लिखती ज़रूर है, अगर आपके यहाँ फ्रेशर से लेके एक साल तक का एक्सपीरियंस, आप एक्सपीरियंस भी कौन सा चाहिए, ठीक है, या फिर कोई फैब्रिकेशन इंडस्ट्री हो या फिर एरोस्पेस इंडस्ट्री हो, ठीक है, तो उसका ही आपका एक्सपीरियंस चलेगा, नहीं तो आप फ्रेशर हो तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। या फिर अब देखिए एक साल का आपके पास किसी भी मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग रोल पे हो बट उसका जो एक्सपीरियंस है वो किसी भी ऑटोमोटिव या एयरक्राफ्ट से भी आपको नॉलेज है तो भी दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। मतलब कंपनी ने आपको हर एक जगह का बताया है कि आपको ये चीज़ें के बारे में नॉलेज हो, उसमें क्या क्या चीज़ें हो, जैसे आपको असेंबली के बारे में पता हो, फैब्रिकेशन के बारे में हो, मैन्युफैक्चरिंग है या ऑटोमोबाइल की मैन्युफैक्चरिंग या फिर एयरक्राफ्ट के रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं उससे रिलेटेड आपको जो है पता हो। अब यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर्स आपको पता हो वो कैटिया या फिर यू जी एन एक्स के बारे में आपको नॉलेज है तो अब से ज़्यादा बढ़िया। अब देखिए यहाँ पर कौन कौन अप्लाई कर सकता है जिसके पास बैचलर डिग्री है या फिर हायर, मतलब मिनिमम आपके पास बी बी टेक चाहिए या एरोस्पेस या फिर मैकेनिकल में, या फिर उससे बड़ी डिग्री है जो एम ई एम टेक आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप, आप यहाँ पर आप देखेंगे ये चीज़ कंपनी ने यहाँ पर बताया है डिग्री या फिर typical experience up to three years master, या फिर उसके साथ यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी ने यहाँ पर जो है लिखा है मैकेनिकल या फिर एरोस्पेस वाले दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं। अब ये देखिए इस पोजीशन में आपकी रीलोकेशन भी हो सकती है, ठीक है। मतलब आपका जैसे बेंगलोर है तो इंडिया में कहीं और भी प्लांट लगाते हैं तो वहाँ भी आपको भेजा जा सकता है, ठीक है। तो दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया है, अच्छे सैलरी पैकेज के साथ है, ठीक है। एज अ Fresher जॉब है आपके लिए, फुल टाइम जॉब है, मिस नहीं करनी है आपने। और आपने अप्लाई किस तरह करना है तो अप्लाई का बटन आपको यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए अप्लाई का ये बटन दिया गया है, तो इस अप्लाई के बटन पे दोस्तों आपने क्लिक करना है। अप्लाई के बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे फर्दर इसका पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। बोइंग के पहले भी हमने जो है वैकेंसीज दिखाई हैं, बट इस बार ज़्यादा ज़बरदस्त वाली बात यह है कि वैकेंसीज ज़्यादा हैं, ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट होंगे जो हमारे चैनल के थ्रू जिन्होंने सब्सक्राइब किया होगा, नोटिफिकेशन बेल को दबाया होगा, उन्हें इसी तरह की और भी वैकेंसीज डायरेक्ट उनके पेज पे आती रहेंगी, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लेना दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपने पहले अप्लाई किया, ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के साइन इन पे क्लिक कर देना। और अगर ये वही कर सकते हैं कैंडिडेट जिन्होंने कभी पहले अप्लाई किया है, जो नए कैंडिडेट है वो क्रिएट अकाउंट पे दोस्तों क्लिक करेंगे। ये क्रिएट अकाउंट पे जाके आपने एक अकाउंट क्रिएट करना, अपना ईमेल आईडी पासवर्ड डालना है, उसी जो उसी पासवर्ड के द्वारा डाल के अकाउंट को क्रिएट कर लेना है। अकाउंट को क्रिएट करने के बाद फिर साइन इन पे जाइए, ठीक है, अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के दोस्तों यहाँ पर साइन इन कर दीजिए। बस उसके बाद तो बहुत सिंपल सी चीज़ है, आपने अपना रिज्यूमे अपलोड करना है, कवर लेटर अपलोड करना है। किसी भी तरह के दोस्तों आपको चाहिए template related to cover letter तो बहुत ही बढ़िया है, आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। किस तरह के इंटरव्यू क्वेश्चंस पूछे जाते हैं मैकेनिकल वालों से, वो भी दोस्तों आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएंगे, ठीक है। सो दोस्तों इस तरह की वीडियोस और भी आपके लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लेना और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देना, जिससे कि आपकी जो है बहुत हेल्प हो सके और भी आपके फैमिली फ्रेंड्स है जो मैकेनिकल या अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में जॉब देख रहे हैं उनको भी जल्दी से जल्दी जॉब मिल सके। सो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं। जय हिंद।